दोस्तों नमस्कार, एक बार फिर से आपका earn with rk में स्वागत है। दोस्तों सबसे पहले हम लेंगे बिटकॉइन के कुछ चार्ट के बारे में इस वीडियो में और हम आपको बताएंगे कि क्या इस समय इमीडिएट रेजिस्टेंस बन रहा है और क्या सपोर्ट लेवल बन रहा है और आगे बिटकॉइन कहां जा सकता है आने वाले टाइम में, कि क्या पोजीशन बन रही है बिटकॉइन की, क्या DANGER ZONE में जा रहा है बिटकॉइन, इसके बारे में बात करेंगे। दूसरा कुछ बहुत ही धांसू न्यूज़ और अपडेट लेंगे आपको, जिसमें हम आपको बताएंगे कि एक इंडियन प्राइवेट बैंक है, उसने कुछ रिसर्च की है बिटकॉइन के बारे में, कुछ रिपोर्ट तैयार की है और वो रिपोर्ट में क्या-क्या उन्होंने फाइंडिंग निकाली है उसके बारे में बात करेंगे। दूसरी हम बात करेंगे एप्पल के बारे में कि उन्होंने कुछ एक पोस्ट जो है वो निकाली है और वो बहुत ही जल्दी क्रिप्टो में आने वाला है, उसके बारे में हम थोड़ी सी डिटेल में बात करेंगे। और हम इसमें बात करेंगे नाइजीरिया की तरफ से कि उसने कैसे यू टर्न ले लिया अभी बिटकॉइन और क्रिप्टो के बारे में, क्योंकि उन्होंने बैन कर दिया था। तो दोस्तों ये सारी चीजें लेंगे। उससे पहले हम आपको एक बार रिक्वेस्ट करना चाहते हैं कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप इसको सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, घंटी का बटन भी दबा लीजिए, जिससे आपको हमारी अपडेट जो है वो आपको टाइमली मिलता रहे। दोस्तों अगर आपने हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है तो उसको ज्वाइन जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि सारी अपडेट जो है वो हम सबसे पहले उसी पर डालते हैं। और अगर आपने ट्विटर हमारा ज्वाइन नहीं किया है तो ट्विटर पर भी ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि वहां भी अपडेट जो है वो सबसे पहले आती है। तो दोस्तों सबसे पहले चलता हूं मैं बिटकॉइन के चार्ट के ऊपर और आपको दिखाता हूं, जैसा मैंने पिछले वीडियो में आपको बताया था बिटकॉइन के बारे में, तो मैं आपको अभी बिटकॉइन के चार्ट के ऊपर लेके चल रहा हूं। और मैंने आपको बताया था कि रिवर्स हेड एंड शोल्डर बन रहा है और बिटकॉइन का जो रेजिस्टेंस है वो चालीस हजार डॉलर के आसपास है। तो आप देख सकते हैं बिटकॉइन ने चालीस हजार डॉलर को टच किया था यहाँ, और उसके बाद जो है अभी बन रहा है हेड एंड शोल्डर बन रहा है, रिवर्स नहीं बन रहा, हेड एंड शोल्डर बन रहा है। और ये सीधा जो हेड और शोल्डर बन रहा है ये थोड़ा बेरिश मोड दिखा रहा है, आपको मैं दिखा रहा हूं स्क्रीन पर। और अभी बिटकॉइन जो है वो पहुंच गया है करीबन पैंतीस हजार नौ सौ सत्तर के आसपास चल रहा है। जैसा मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था कि इसका जो सपोर्ट लेवल है वो पैंतीस हजार के आसपास बन रहा है, तो उसी के पास चल रहा है, आप देख सकते हैं बिटकॉइन। और मैं आपको बता दूं कि अगर बिटकॉइन चालीस हजार को क्रॉस नहीं करता है तो तब तक बिटकॉइन जो है वो DANGER ZONE में बना रहेगा। और अभी बिटकॉइन जो है वो चालीस हज़ार और पैंतीस हज़ार के बीच में ही साइडवेज चल रहा है। तो ये स्थिति जो है बिटकॉइन के लिए अभी अच्छी नहीं है, लेकिन हाँ अगर आने वाले टाइम में बिटकॉइन चालीस हज़ार को क्रॉस करके बयालीस हज़ार या पैंतालीस हज़ार को क्रॉस करता है तो हम ये समझ सकते हैं कि बिटकॉइन का DANGER ZONE जो है वो ख़त्म हो गया है और बिटकॉइन आगे बढ़ सकता है। तो दोस्तों अभी देखते हैं आने वाले टाइम में कि क्या पोजीशन बन सकती है। तो दोस्तों अब मैं बात करता हूं उस धांसू न्यूज के बारे में और उस अपडेट के बारे में जो आ रही है इंडियन प्राइवेट बैंक की तरफ से। और आपको बताऊं, आपको पता होगा कि पिछले तीन चार सालों से बैंक जो हैं वो प्रॉब्लम क्रिएट कर रही हैं बिटकॉइन के और क्रिप्टो करेंसी के लिए।
बहुत सारे लोगों के हमारे पास मैसेज आते हैं और बहुत सारे लोगों के हमें ये शिकायतें आती हैं कि बैंक जो है वो प्रॉपर तरीके से उनके पेमेंट को नहीं लागू कर पा रही हैं, उनको उनके अकाउंट को ब्लॉक कर रही है। दोस्तों आपको मैं बताऊं कि आपने देखा होगा कि वो जो बैंक हैं जो अकाउंट को ब्लॉक करती हैं उनके पास कोई भी रिसर्च नहीं होता, वो केवल आरबीआई के ऊपर चलती हैं और अपनी तरफ से भी बहुत सारी आरबीआई के वर्डिक्ट आने के बाद भी वो अकाउंट को ब्लॉक कर रही हैं। बहुत सारी बैंकें ऐसी हैं जिनकी शिकायतें आती हैं तो वो रिसर्च नहीं करती। और अब एक बैंक जो निकल कर आई है, सबसे बड़ी बैंक है प्राइवेट बैंक इंडिया की एचडीएफसी, उसने एक रिसर्च पेपर जो जारी किया है कल ट्रेजरी रिसर्च करके, उन्होंने बहुत अच्छी चीज़ें उसमें बोली हैं बिटकॉइन के बारे में और बिटकॉइन के बारे में उन्होंने रिसर्च की है और उन्होंने कहा है कि आने वाले टाइम में बिटकॉइन जो है वो हो सकता है इंडिया में बहुत ही जल्दी रेगुलर रेगुलेट हो जाए। तो मैं आपको अभी वो रिसर्च पेपर दिखा रहा हूँ, इसके बारे में अगर मैं पूरा बारीकी से बताऊंगा तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। आप इस रिसर्च पेपर को पूरा पढ़ सकते हैं, मैं लिंक इसको डिस्क्रिप्शन में आपको दे दूंगा क्योंकि इन्होंने काफ़ी कुछ कहा है क्रिप्टो करेंसी के बारे में, ऑनलाइन पेमेंट के बारे में और सीबीडीसी, सीबीडीसी के बारे में इन्होंने बहुत सारी चीज़ें जो है वो की हैं और एक पॉजिटिव रिजल्ट निकाल के दिया है इसके ऊपर, क्रिप्टो करेंसी के ऊपर। तो दोस्तों ये एक बहुत अच्छी खबर है और उम्मीद करता हूं कि आने वाले टाइम में और बैंकें भी इस तरीके की रिसर्च करेंगी बिटकॉइन के ऊपर, क्रिप्टो करेंसी के ऊपर और अपनी पॉजिटिव रिजल्ट निकाल के लेके आएंगी, क्योंकि आने वाले टाइम जो है वो बिटकॉइन का और क्रिप्टो करेंसी का ही होने वाला है। तो दोस्तों आप इसके लास्ट में जो है इन्होंने अपनी वर्डिक्ट दिया है वो आप पढ़ सकते हैं और इसमें इन्होंने लिखा है कि we think it is just a matter of time before Indian investor have legal access to crypto place. तो ये सारी चीज़ें जो है ये एक पॉजिटिव है और इन्होंने अपनी रिसर्च में ये माना है कि आने वाले टाइम में इंडियन गवर्नमेंट जो है वो बहुत ही जल्दी बिटकॉइन को, क्रिप्टो को रेगुलेट कर सकती है। तो ये जो है एक बहुत ही पॉजिटिव न्यूज़ बनती है। दोस्तों अब मैं अगली खबर लेके आता हूं और वो बहुत ही धांसू खबर है, वो है एप्पल की तरफ से। दोस्तों आपको पता होगा कि पिछले दिनों सैमसंग ने अपने मोबाइल में हार्डवेयर वॉलेट जो है वो इंक्लूड कर दिया था और आप सैमसंग के मोबाइल में आप हार्डवेयर वॉलेट यूज़ कर सकते हैं, अपनी क्रिप्टो करेंसी जो रख सकते हैं। तो दोस्तों आपको पता है कि एप्पल जो है वो भी जो है टक्कर देता है सैमसंग के लिए और सैमसंग भी टक्कर देता है एप्पल के लिए। तो एप्पल पीछे कैसे रह सकता है ऐसी पोजीशन में? तो एप्पल ने भी बहुत ही जल्दी ये डिसाइड किया है कि वो अपने मोबाइल में आपको बहुत ही जल्दी इस तरीके की सुविधाएं दे जो क्रिप्टो करेंसी या बिटकॉइन प्रेमी हैं वो उसमें अपने बिटकॉइन को, क्रिप्टो करेंसी को सिक्योर कर सकते हैं। तो दोस्तों इसीलिए उन्होंने जो है वो अपनी एक जॉब पोस्टिंग की है, आप देख सकते हैं, और उन्होंने लिखा है कि बिजनेस डेवलपमेंट मैनेजर चाहिए उनको अल्टरनेटिव पेमेंट के लिए। अल्टरनेटिव पेमेंट क्या है? वो बिटकॉइन और क्रिप्टो करेंसी है। और इसमें अगर आप की क्वालिफिकेशन पर लेके जाते हैं तो आप देख सकते हैं उन्होंने पाँच साल का एक्सपीरियंस मांगा है जो क्रिप्टो करेंसी और अदर्स पेमेंट में फास्ट जो है वो पेमेंट को को एग्जीक्यूट कर सके। तो दोस्तों ये जो है बहुत बड़ी खबर है एप्पल के लिए और क्रिप्टो प्रेमियों के लिए आने वाले टाइम में। और ये आप देख सकते हैं कि एप्पल के अंदर बहुत ही कुछ ना कुछ जो है वो पक रहा है क्रिप्टो करेंसी और बिटकॉइन के बारे में। दोस्तों अगली खबर लेके चलता हूं, वो भी बहुत धांसू है और वो आ रही है अमेरिका की तरफ से। और आपको पता होगा बेनोमो करके एक पेमेंट एप्लीकेशन है, जैसे हमारे यहाँ पेटीएम है उसी तरीके से अमेरिका में बेनिमो करके एक पेमेंट एप्लीकेशन है जिससे आप पेमेंट जो है वो ले दे सकते हैं, आदान प्रदान कर सकते हैं, ठीक इंडिया में पेटीएम की तरह। तो उन्होंने जो है अभी एक बहुत बड़ी चीज़ जो है वो उसमें डाल दी है और वो है लाइट कॉइन को। आपको पता होगा कि लाइट कॉइन की फीस भी जो है वो भी बहुत कम है और ट्रांजेक्शन जो है वो भी बहुत अच्छी है। तो इन सारी चीज़ों को देखते हुए बेनोमो ने लाइट कॉइन को इंक्लूड कर दिया है अपने पेमेंट में, मतलब आप लाइट कॉइन को आदान प्रदान कर सकते हैं बेनोमो के थ्रू। तो ये एक अच्छी खबर है और आप देख सकते हैं कि एडॉप्शन जो है वो वर्ल्ड में क्रिप्टो करेंसी का बढ़ता ही चला जा रहा है। दोस्तों सेम एक खबर और आ रही है, वो भी बहुत अच्छी है। और आपको पता होगा कि जैसे बेनोमो है उसकी पेरेंट कंपनी जो है वो है पेपाल, मतलब पेपाल की सब्सिडरी जो है वो बेनोमो है। और पेपाल की तरफ से खबर ये आ रही है और मैंने आपको बताया था एक वीडियो में, काफ़ी दिन हो गए, कि पेपाल जो है वो बहुत जल्दी बिटकॉइन और क्रिप्टो करेंसी को आत्मसात करने जा रहा है। तो उसने किया है ये सारा काम, लेकिन एक प्रॉब्लम थी कि आप उससे विड्रॉ नहीं कर सकते थे क्रिप्टो करेंसी को, क्रिप्टो करेंसी से आप पेमेंट जो है वो विड्रॉ नहीं कर सकते थे। तो अभी पेपाल ने एक अपडेट जारी कर दी है और आप अब आप पेपाल से क्रिप्टो करेंसी से विड्रॉल हासिल कर सकते हैं। मैं आपको स्क्रीन पर दिखा रहा हूं कि PayPal will let customers withdraw crypto. ये सारी चीज़ें जो हैं एक बहुत ही अच्छी अपडेट है, आप इस न्यूज़ को जाकर पढ़ सकते हैं और आप अपडेट हो सकते हैं। तो दोस्तों अगली खबर जो है वो जेपी मॉर्गन बैंक की तरफ से है और आपको पता होगा कि जेपी मॉर्गन के जो सीईओ साहब हैं उन्होंने एक बार बोला था कि बिटकॉइन जो है वो बबल है, और उसके बाद उन्होंने और बहुत सारी अपडेट की थी कि हम बिटकॉइन के साथ हैं, हम बिटकॉइन की आदान प्रदान जो है बैंक के द्वारा कर सकते हैं। बहुत सारी खबरें जेपी मॉर्गन बैंक की तरफ से आ रही थी, लेकिन एक खबर जो आई है वो अब आई है कि जेपी मॉर्गन के जो सीईओ साहब हैं उन्होंने कहा है कि मेरा पर्सनली मानना है, मतलब मैं अपना खुद ये मानता हूं कि बिटकॉइन से आप लोगों को दूर रहना चाहिए। लेकिन उन्होंने साथ में ये भी कहा है कि हमें कोई ऐतराज़ नहीं है अगर कोई बिटकॉइन में काम करना चाहता है, कोई बैंक से बिटकॉइन खरीदना चाहता है या किसी तरीके का लेन देन अगर बिटकॉइन में करना चाहता है तो उनको कोई ऐसा ऐतराज़ नहीं है। जबकि उन्होंने पहले जो कहा था वो कहा था कि अगर मेरे बैंक में कोई बंदा अगर बिटकॉइन खरीदता हुआ भी पाया गया तो मैं उसको बैंक, अपने बैंक से निकाल दूंगा। तो दोस्तों अभी जो खबर आ रही है वो ये आ रही है कि उन्होंने एक सॉफ्ट एक जो सॉफ्ट व्यक्तित्व है वो दिया है। उन्होंने कहा है कि मेरा मानना है कि बिटकॉइन से दूर रहो, लेकिन अगर आप बिटकॉइन में काम करना चाहते हो या उससे लेन देन करना चाहते हो, उससे आदान प्रदान करना चाहते हो तो आप कर सकते हो। तो दोस्तों मैंने ये देखा है बहुत सारे मीडिया हाउस इस तरीके की न्यूज़ को फड की तरह लेते हैं और उन्होंने इस तरीके की न्यूज़ निकाल के फैलाई कि जेपी मॉर्गन जो है वो बिटकॉइन को डिनाई कर रहे हैं, बिटकॉइन के बारे में बुराई कर रहे हैं और उसको कह रहे हैं कि बिटकॉइन को यूज़ ना करो। तो मैं आपसे यही कहूँगा कि आप पूरी न्यूज़ पढ़िएगा और पूरी न्यूज़ पढ़ के उसको समझ के तब उस पर डिसाइड कीजिएगा कि क्या न्यूज़ का जो है वो उसका लबो लुबाव है और उसको किस तरीके से लिया जाए। तो मैं आपको ये दिखा रहा हूँ, ट्विटर पे भी दिखा रहा हूँ, मैंने इसके बारे में अपडेट किया था, आपने पढ़ा होगा। और मैं अब अगली खबर लेके चलता हूँ और वो खबर आ रही है नाइजीरिया की तरफ से। दोस्तों आपको पता होगा नाइजीरिया ने अभी तीन चार महीने पहले बिटकॉइन को बैन कर दिया था और मैंने आपको बताया था उस समय बिटकॉइन जो है हमारे यहाँ पचास पचपन हज़ार डॉलर का चल रहा था, लेकिन नाइजीरिया में उस समय सेवेंटी फाइव थाउजेंड डॉलर का बिटकॉइन हो गया था। मतलब करीबन 25 परसेंट जो है बिटकॉइन की कीमतें जो हैं वो वहाँ बढ़ गई थी बैन होने के बाद। लोग पी टू पी जो है वो आदान प्रदान कर रहे थे, कैश में पेमेंट कर रहे थे, कैश में खरीद रहे थे। तो ये सारी चीज़ें जो हैं नाइजीरिया में चल रही थी, रुकी नहीं थी। तो इस सारी चीज़ों को देखकर अभी वहाँ की गवर्नमेंट ने ले लिया है यू टर्न और कहा है कि मैंने हमने बिटकॉइन को जो है बैन नहीं किया है और आप बिटकॉइन से अच्छी तरीके से कामकाज कर सकते हैं। तो इस तरीके की खबरें जो है वो नाइजीरिया नाइजीरिया की तरफ से आ रही हैं। दोस्तों आप हमें कमेंट करके बताइए कि अगर इंडियन गवर्नमेंट बैन करती है बिटकॉइन को या क्रिप्टो करेंसी को तो आने वाले टाइम में उसको भी यू टर्न लेना पड़ेगा या नहीं लेना पड़ेगा, क्योंकि बिटकॉइन या क्रिप्टो करेंसी किसी की ताकत नहीं है कि उसको वो बैन कर सके, क्योंकि ये पी टू पी ये चलती है, इंटरनेट के थ्रू चलती है और इसको बैन करना जो है वो बहुत मुश्किल है। दोस्तों अब एक न्यूज़ और आ रही है, वो बहुत खास न्यूज़ है और वो आ रही है पेटीएम की तरफ से। और आपको बताऊं कि बहुत ही जल्दी इस साल के लास्ट तक पेटीएम अपना आईपीओ लेकर आ सकता है। तो जो लोग शेयर मार्केट में या स्टॉक मार्केट में काम कर रहे हैं उनको पता होगा आईपीओ क्या होता है। तो आईपीओ जो है उसका बहुत जल्दी आ सकता है और लोग बाग उसका आईपीओ खरीद सकते हैं। हमने ट्वीट भी किया था इसके बारे में और हमने कहा था, और आप लोगों को अभी मैं दोबारा बता रहा हूं कि अगर पेटीएम जो है, जैसी आपको पता होगा कि पेटीएम बहुत बड़ी, इंडिया में बहुत बड़ी एक एप्लीकेशन है आप पेमेंट करने के लिए और कहीं भी यूज़ करते हैं। आजकल सब्जी वाले भी पेटीएम यूज़ करते हैं, दूध वाले, कहीं भी आप जाइए आप पेटीएम से पेमेंट कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर पेटीएम भी अपनी क्रिप्टो सर्विस जो है वो जारी कर दे, जिस तरीके से आपने देखा कि पेपाल ने किया था यूएस में, तो कितना इसका आईपीओ जो है वो बूस्ट हो सकता है, आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, जिससे पेटीएम पर भी थोड़ा सा असर आए और वो भी अपनी क्रिप्टो सर्विस जो है वो चालू कर दे। तो दोस्तों ऐसा नहीं है कि पेटीएम चालू नहीं कर सकता, क्योंकि पेटीएम के पास भी बहुत बड़े-बड़े डेवलपर हैं और बहुत जो है बहुत अच्छे-अच्छे जो है इंजीनियर हैं, सॉफ्टवेयर इंजीनियर हैं। तो आप देख सकते हैं कि बहुत सारे स्टार्टर स्टार्टअप हैं जो इंडिया में काम कर रहे हैं क्रिप्टो करेंसी में, जैसे वजीरेक्स है, जैपे है, बिट बी एन एस के बहुत सारे जो हैं काम कर रही हैं एक्सचेंजेस। तो ऐसा नहीं है नहीं कर सकते, पेटीएम के पास भी बहुत सारे डेवलपर हैं, सॉफ्टवेयर इंजीनियर हैं, तो वो भी काम कर सकते हैं। और अगर वो इस तरीके की चीज़ों में आते हैं, जैसे पेपाल जो है वो आया है, तो बहुत ही अच्छा इसका आईपीओ जा सकता है, बहुत ही हिट हो सकता है। दोस्तों अब मैं बात करता हूं एक बहुत ही धांसू खबर के बारे में, और वो खबर आ रही है एसईसी के बारे में। आपको पता होगा और आपने एसईसी का नाम सुना होगा, जिसने ripple के ऊपर मुकदमा दायर कर दिया था कि भैया ये सिक्योरिटी टोकन है और आप कैसे चला रहे हैं। तो दोस्तों एसईसी के जो अभी नए चेयरमैन आए हैं, जब से आपके जो बिडेन आए हैं अमेरिका में राष्ट्रपति बने हैं, तब से उन्होंने एक नए जो चेयरमैन हैं उनको अपॉइंटमेंट किया है, जिनका नाम है गैरी गेंसलर। और उन्होंने एक बहुत बड़ी बात की है, और वो बात की है कि हम चाहते हैं कि हम कांग्रेस के साथ, यूएस कांग्रेस के साथ मिलके हम इस तरीके की कुछ नई चीज़ें चाहते हैं जिससे क्रिप्टो करेंसी और क्रिप्टो एसेट्स को के एक्सचेंज को रेगुलेट किया जा सके। तो ये जो खबर है ये बहुत बड़ी खबर है। और एसईसी जो है आपको पता होगा एक बहुत बड़ी जो है फर्म है यूएस के अंदर जो इस तरीके की चीज़ें रेगुलेशन वगैरह देखती हैं, क्या अनियमितताएं चल रही हैं पेमेंट के बारे में, कौन सी कंपनियां किस तरीके की पेमेंट जो है कोई अनियमितताएं तो नहीं है, उसके बारे में प्रॉपर नज़र रखती है। उसके चेयरमैन ने इस तरीके की बात की है, तो ये एक बहुत बड़ी चीज़ है। तो दोस्तों इस तरीके की खबरें हम आपको लेकर आते रहते हैं, और आपको ये वीडियो कैसा लगा आप हमें ज़रूर कमेंट करके बताइएगा, और साथ में आप इसको लाइक ज़रूर ठोक दीजिएगा, और साथ में अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और घंटी का बटन जरूर दबा लें। दूसरा, आप हमारा टेलीग्राम चैनल जो है वो ज्वाइन जरूर कर लें। मैं आपको स्क्रीन पर दिखा रहा हूं, इसमें हम आपको हमेशा अप टू डेट देते रहते हैं, हमेशा बिल्कुल नई नई खबरें सारी आपको up to up to date मिलती रहती हैं। लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, तो जाइए इसको ज्वाइन कीजिए। साथ में हमारा आप ट्विटर हैंडल भी ज्वाइन कर सकते हैं, इस पर भी हम जो है आपको हमेशा हमेशा ताज़ी अपडेट जो है वो देते रहते हैं। तो दोस्तों तब तक के लिए इतना, अगली बार फिर किसी नई ताज़ा अपडेट के साथ आपके सामने फिर उपस्थित होंगे। नमस्कार, जय हिंद।